Hello everyone, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS. I am Munesh Kumari, Chief Mentor and Senior Faculty at Abhimanyu IAS Institute, uh, mentoring quantitative aptitude and logical reasoning. Civil services examination, जैसे कि लाखों एस्पिरेंट्स का ड्रीम होता है सिविल सर्विसेज को ज्वाइन करने का, and I think most of you are also preparing for this examination. तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट, एक बहुत ही important part of civil services examination discuss करने वाली हूँ। So I hope this video will be very helpful for all the candidates preparing for civil services examination. So सभी पहले शेयर कर देंगे जल्दी से अपने फ्रेंड्स के साथ में, उसके बाद में अभी स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले देखिए कि अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज लिए प्रिपेयर कर रहे हो then you should know कि UPSC थ्री स्टेजेस के अंदर एग्जाम कंडक्ट करती है। The first stage, first stage is preliminary exam, okay. अगर आप इस स्टेज को क्लियर करते हो then you go for the second stage, that is mains examination. उसके बाद आप जाते हो मेंस के एग्जामिनेशन के लिए, ओके। जब आप सेकंड मेंस क्वालिफाई कर जाते हो, क्लियर कर लेते हो उसको, उसके बाद में आपकी जो थर्ड स्टेज है that is interview और you can say personality test, okay. That means कि अगर हम बात करते हैं अपनी जर्नी की टुवर्ड्स सिविल सर्विसेज, सो उसके अंदर जो फर्स्ट स्टेप है that is preliminary examination, okay. और जब हम बात करते हैं बेटा प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन की, तो उस टाइम पे हमें पता होना चाहिए कि प्रिलिमिनरी एग्जाम के अंदर दो एग्जाम होते हैं। फर्स्ट is GS paper one और सेकंड होता है आपके पास में जीएस पेपर टू, जिसको हम CSAT बोलते हैं, okay, civil services aptitude test. तो दो टोटल दो आपके पेपर होते हैं। अब देखते हैं कि अगर आपको फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज की तरफ जाना है तो क्या क्राइटेरिया है उसके लिए। देखिए आपको लॉजिकली समझाती हूँ, लॉजिकली समझाती हूँ। देखिए जब हम बात करते हैं कि भी प्रीलिम्स का एग्जाम क्लियर करके हमें कहाँ पे जाना है, सेकंड एग्जाम के लिए मेंस का एग्जाम क्वालिफाई करना है। तो उसके लिए पहले देखिए दो पेपर है, दो पेपर के अंदर अगर मान लीजिए आपका जो फर्स्ट पेपर है, लॉजिकली समझा रही हूँ बेटा, ध्यान से समझो कि अगर आपका फर्स्ट पेपर के अंदर कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स आते हैं, if you get more marks than the cut off and also you get more marks than qualifying marks in GS paper 2, then you are eligible for mains exam. तभी आप मेंस के एग्जाम के लिए एलिजिबल हो, तब आप मेंस के एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। That means कि जो हमारी फर्स्ट स्टेप है उससे हम आगे बढ़ गए हैं, ठीक है। अब बात आ रही है दूसरी कि अगर आपके मार्क्स लेस देन है cut off in GS paper 1 and you qualify GS paper 2, In that case again you are not eligible for mains. अगर आपके मार्क्स है greater than cut off, greater than cut off in GS paper 1, but you have less marks than the qualifying marks in GS paper 2, again you are not eligible for the mains exam. Okay, इसी तरह से सेम वे अगर हम बात करें कि अगर आपके कट ऑफ से कम है किसमें, जीएस पेपर 1 के अंदर, और कट ऑफ से कम मार्क्स है जीएस पेपर 2 के अंदर, again you are not eligible. Okay, that means कि सेकंड स्टेप के लिए, सेकंड स्टेप के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, इन दोनों पेपर्स के अंदर आपका पास होना। मीन्स कि यहाँ पे आपका मार्क्स होने चाहिए, कट ऑफ से ज्यादा मार्क्स होने चाहिए जीएस पेपर 1 के अंदर, and you should qualify paper 2, GS paper 2, that is CSAT. CSAT का जो पेपर है आपका वो आपका क्वालिफाई होना चाहिए। ओके, जब हमें पता है कि दोनों के दोनों पेपर पास करने हैं मुझे सेकंड मेंस के अंदर जाने के लिए, in that case you should think कि यहाँ पे आपके लिए दोनों पेपर इक्वली इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर 1 भी इंपॉर्टेंट है, सेम आपका जीएस पेपर 2 भी इंपॉर्टेंट है। अगर जीएस पेपर 2 आप क्वालिफाई नहीं कर पाते तो चाहे इसके अंदर आपके 200 से में से 190 मार्क्स आ जाए, सारा वेस्ट है, सारा वेस्ट है, पूरी साल खराब है। Okay, then but during the preparation for UPSC 90% candidates क्या करते हैं, जब अपनी प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो उस टाइम पे उनका मेन फोकस कहाँ पे होता है, उनका सारे का सारा फोकस होता है जीएस पेपर 1 के सब्जेक्ट्स पे। Yes, polity, history, geography, environment, current affair, सारा टाइम वो उसके ऊपर ही लगाते हैं कि हाँ जी ये हमने सारा अच्छे से करना है। And they ignore the second paper that is CSAT, और वो भूल जाते हैं कि अगर यहाँ पे मैं डिस्क्वालीफाई हो जाती हूँ या डिस्क्वालीफाई हो जाता हूँ तो उसके इसके अंदर मैं इस कैटेगरी में चला जाऊंगा। That means कि दोनों के दोनों पेपर इक्वली इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। That means कि जितनी डेडिकेशन के साथ में, जितनी डेडिकेशन के साथ में आप जीएस पेपर 1 के सब्जेक्ट्स प्रिपेयर कर रहे हो, उतनी ही डेडिकेशन के साथ में आपको जीएस पेपर 2 के लिए भी प्रिपेयर करना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि मुझे सिविल सर्विसेज ज्वाइन करना है तो उस केस के अंदर आपको उस पेपर को क्लियर करने के लिए दोनों के दोनों पेपर क्लियर करने पड़ेंगे। ओके, जब आप फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज की तरफ बढ़ोगे तभी आगे आपकी जर्नी बढ़ेगी ना, अदरवाइज कैसे? क्लियर? I think logically सभी को समझ आ गया है कि दोनों के दोनों पेपर इक्वली इंपॉर्टेंट हैं and we should And we should focus on both the exams. Okay, तो जब हम बात कर रहे हैं बेटा CSAT की, अभी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ में मेनली CSAT को ही डिस्कस करने वाली हूँ कि जब हम बात करते हैं CSAT paper की, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट की, देन हम क्यों इग्नोर कर देते हैं इस पेपर को। जब हम मेंस के लिए आगे बढ़ना चाह रहे हैं, हमने इंटरव्यू के लिए आगे बढ़ना है, अपना ड्रीम जॉब लेनी है, तो उस केस के अंदर हम क्यों इग्नोर कर रहे हैं इस पेपर को? तो मेरे अकॉर्डिंग शायद बच्चों के माइंड में यही आता है कि भाई क्वालिफाइंग एग्जाम है। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट यही सोच के चलते हैं, जिन भी लोगों से मेरी बात हुई है तो वो कहते हैं कि मैडम क्वालिफाइंग एग्जाम है, इतना तो हम कर लेंगे, इतना तो हम कर लेंगे, सिर्फ मुझे 33% मार्क्स ही तो लेने हैं, 66.7 marks out of 200 marks, very easy. But जब आप एग्जाम के अंदर जाते हो, वहां पे जब आप पेपर देखते हो, तो उस केस के अंदर बेटा ये जो 33% मार्क्स हैं, 66.7 मार्क्स है, यही लेने मुश्किल हो जाते हैं। क्योंकि जब आप क्वेश्चन देखते हो, हाँ जी फर्स्ट क्वेश्चन नहीं हो रहा, सेकंड नहीं हो रहा, थर्ड नहीं हो रहा, यहाँ पे तो बड़ा ही अजीब सा पेपर आया हुआ है, जब उस टाइम पे नहीं हो पाता है, नहीं हो पाता है। Actually this is the trap by UPSC. UPSC mainly क्या चेक कर रही है कि हाँ जी पहले की इसको ने नाम दिया कि हाँ जी क्वालिफाइंग है, 33% मार्क्स लेने, और स्टूडेंट्स इसी को ही साइड में कर देते हैं, बट फाइनली वो इसी की वजह से रह जाते हैं। अभी फिफ्थ जून को एग्जाम था, फिफ्थ जून को एग्जाम था, सभी ने अगर आपने पेपर देखा है तो आपने देखा होगा कि काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि हाँ जी आंसर की के अकॉर्डिंग मेरा जीएस तो हो जाएगा, जीएस मेरा हो जाएगा, बट CSAT रह गया इस बार। तो बेटा ऐसी कंडीशन नहीं होनी चाहिए, ऐसी कंडीशन नहीं होनी चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या कर रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल अपने माइंड से यही निकालना है कि ये क्वालिफाइंग पेपर है, बिल्कुल निकाल दो। बिकॉज अगर हम एनालिसिस करते हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स का, तो उसमें हम क्या फाइंड आउट करते हैं कि जो पेपर का पैटर्न है वो टोटली चेंज हो गया, हर बार कुछ ना कुछ चेंज आता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। जो क्वेश्चंस का लेवल है वो भी हर बार इंक्रीज होता जा रहा है। दैट मीन्स कि you have to practice for CSAT exam, okay, otherwise नहीं हो पाएगा, ओके। अब उसके लिए हमने प्रिपेयर करना कैसे, सबसे पहले जब आप बात करते हो CSAT की, तो CSAT के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, सिलेबस देखिए। सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो सिलेबस के अंदर बेटा क्या है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आता है, मैथ्स के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम पार्ट होता है एग्जाम के अंदर 80 क्वेश्चंस में से वो इसी का होता है, 80। इस बार भी 34 क्वेश्चंस थे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के, ठीक है। उसके बाद second is logical reasoning and third is English. अब अगर हम क्वेश्चंस की बात करें कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर, तो क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं कि अगर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस भी आप चेक करते हो, मैथ्स के क्वेश्चन चेक करते हो, they are also logical questions.
हाँ जी, कैलकुलेशन नहीं आ रही, डायरेक्ट क्वेश्चंस आने बंद हो गए एग्जाम के अंदर, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। क्या आ रहा है आपके पास में? स्टेटमेंट के अंदर आपको उलझा रखा है पूरा पजल की फॉर्म के अंदर, और आपको उसका एक आंसर निकालना है, ठीक है। या फिर आपके पास में डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में क्वेश्चन आ रहा है, या फिर एक स्टेटमेंट गिवन है और नीचे तीन स्टेटमेंट है कि बताओ कि इस स्टेटमेंट के बेस पे जो गिवन स्टेटमेंट है that will be true और फॉल्स। ओके, तो इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ रहे हैं। उसके बाद आता है आपके पास में लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग का आपको पूरा सिलेबस पता होना चाहिए। एंड अगर हम बात करते हैं इंग्लिश की, तो इंग्लिश में आता है बेटा आपके पास में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पे भी पैटर्न चेंज हो गया है। ग्रामेटिकल क्वेश्चंस नहीं आते कि हाँ जी फ्रेजेस आ गया या सिनोनिम्स एंटोनिम्स आ गया, नहीं, ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा लॉजिकल हो गया है। और आप ये कह सकते हो कि UPSC जस्ट क्या चेक कर रही है कि आपकी मेंटल एबिलिटी, वैसे भी सिलेबस में मेंटल एबिलिटी लिखा होता है ना, आपने देखा होगा मेंटल एबिलिटी, मेंटल एबिलिटी आपकी चेक कर रही है in the form of arithmetic and in the form of analytic. Okay, इसके अंदर आपके पास में क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, लाइक कंक्लूजन, आपके पास में अजम्पशन, अजर, असर्शंस, इस तरह से क्वेश्चन आ रहे हैं आपके पास में। जो क्वेश्चन है, एक पैराग्राफ है, पैराग्राफ के ऊपर आपको बताना है कि क्या कंक्लूजन रहेगा, what is the tone of the passage. Okay, तो इस तरह से आपके पास में इन्फ्रेंस क्या रहेगा, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर आ रहे हैं। तो टोटली आप देख सकते हो कि पेपर का लेवल थोड़ा चेंज हो गया है। दूसरा, हर बार ये भी चेंज हो जाता है। अब कई बार हमारे माइंड में आता है कि हाँ जी जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं लास्ट, जब अगर आपके पास में हाँ जी अब हमारे पास में एग्जाम आने वाला है, तो उस टाइम पे तो ऑब्वियसली अगर हम यहाँ पे हैं, यहाँ पे मान लो मेरा एग्जाम की डेट आ गई है, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे हूँ तो उस टाइम पे मैं क्या सोचूँगी कि जो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो कर लेते हैं। बट अभी स्टार्टिंग है 2023 के लिए, तो अभी हमने क्या करना है, पूरा कंप्लीट सिलेबस करना है। ये रखो माइंड में कि भाई मुझे पूरा कंप्लीट सिलेबस करना है, UPSC है, कुछ भी चेंज हो सकता है, ठीक है। जैसे अगर हम प्रीवियस देखें तो आ, आपके पास परमुटेशन कॉम्बिनेशन के परमुटेशन कॉम्बिनेशन के एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलते थे एग्जाम के अंदर, बट इस बार पूरे फाइव क्वेश्चंस were from permutation combination. Okay, number system, number system के अंदर से फोर्टीन क्वेश्चंस थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो चेंज है वो कहीं से भी आ सकते हैं। क्वेश्चंस कई बार हम सोचते हैं कि हाँ जी इन टॉपिक्स में से क्वेश्चन, इस बार ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आए हुए थे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप ये सोच सकते हो कि सारे टॉपिक्स एक बार तो आपने करने ही करने हैं, पूरा कंप्लीट सिलेबस आपने करना है। अभी तो स्टार्टिंग है, अभी तो हम टाइम इस पे डिवोट कर लेंगे, बाद में ज़्यादा फोकस ऑब्वियसली जीएस पे हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने एक बार पूरा सिलेबस कवर करना है, पूरा सिलेबस आप लोगों ने कवर करना है। अब बात आती है कि सिलेबस को कवर कैसे करें, ठीक है, टॉपिक्स कैसे हमने प्रिपेयर करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मैं एक पर्टिकुलर कोई भी टॉपिक उठा लेती हूँ, like this is time and work. Okay, आप एक टॉपिक कर रहे हो टाइम एंड वर्क।
अब अलग-अलग स्टूडेंट ना अलग-अलग तरीके से प्रिपेयर करते हैं। अब ऐसा नहीं करना कि मेरे पास में एक किताब है, बुक उठाई मैंने, यहाँ पे मेरे पास में क्या है, क्वेश्चन है, और यहाँ पे मेरे पास में क्या है, उसका सॉल्यूशन है। हाँ जी, क्वेश्चन देखा, सॉल्यूशन पढ़ा, आगे बढ़ गए। क्वेश्चन देखा, सॉल्यूशन पढ़ा, आगे बढ़ गए। इस तरह से मान लीजिए मैंने टाइम एंड वर्क के 300 क्वेश्चंस कर लिए, मैंने 300 क्वेश्चन कर लिए। अब बात आती है एग्जाम की। जब एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएगा तो क्या हम उस क्वेश्चन को कर पाएँगे? UPSC के क्वेश्चंस ऐसे हैं कि अगर आपने जस्ट क्रैमिंग की हुई है कि हाँ जी रटे रटाए क्वेश्चंस आ जाएँगे तो नहीं आएँगे, भूल जाओ। इसलिए ये वाला मेथड आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं यूज करना, इस वाले मेथड से प्रिपरेशन नहीं करनी। क्या करोगे आप लोग? यस, क्या करना है? Go for the basics. Basics आपके क्लियर होने चाहिए। टफ पेपर नहीं आता। बार बार मैंने, अ, पहले भी बताया, अगर आप लोगों ने मेरी वीडियोस देखी हैं कि बेटा UPSC के अंदर टफ पेपर नहीं आता। पेपर कैसा आता है? लॉजिकल पेपर आता है। If you are logically strong, if your basics are clear, in that case you will easily solve the questions asked in the exam. Okay, but अगर आप न्यूमेरिकली आपने प्रैक्टिस कर रखी है क्वेश्चंस की, but you are not logically strong, आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है, तो उस केस में आपको नहीं कर पाओगे। That means कि आपको सबसे पहले बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि अगर ये मैं टॉपिक कर रही हूँ तो उसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, कैसे मैंने उनको सॉल्व करना है, किस कंडीशन पे मुझे क्या अप्लाई करना है। ओके, तो आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल, अब मैं एक छोटा सा ही एग्जांपल उठाती हूँ। एक क्वेश्चन आ गया आपके पास में, I have, uh, 3 consecutive numbers, ठीक है। अब ये बताओ कि आपके पास में एक सीरीज है नंबर्स की कंसेक्यूटिव की, और साथ में आपके पास में 3 स्टेटमेंट्स आ गए, 3 स्टेटमेंट्स आ गए क्या? Sum of, sum of first 3 prime number कितना होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। Sum of first prime number आपको गिवन हो सकता है, या इसके अंदर आ गया आपके पास में सम ऑफ इंटीजर्स। जैसे इस बार क्वेश्चन आया था कि, आ, जो, आ, sum of integer, sum of 3 consecutive integer and their multiplication, their product will be same, बताओ कितने ऐसे पेयर्स बनेंगे, ये क्वेश्चन आया हुआ था इस बार एग्जाम के अंदर, ठीक है। इसी तरह से आपके पास इंटीजर पे क्वेश्चन आ सकता है, प्राइम नंबर्स पे क्वेश्चन आ सकता है, इस तरह से आपके पास में इवन ऑड पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है।
इवन ओड नंबर्स के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। अब आपका कंसेप्ट, जैसे अभी हम यहाँ पे बात कर रहे थे फर्स्ट थ्री प्राइम नंबर्स का सम बताओ, तो अब हमारे माइंड में सबसे पहले क्या आएगा, हाँ जी one two three, one two three, और हम क्या आंसर करेंगे कि हाँ जी six will be the correct answer. Okay, but अब हमारा ये कंसेप्ट क्लियर है कि हाँ जी जो आपके पास में वन है this is prime number और not, one is prime number और नॉट, हाँ जी दिस इज द पॉइंट। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसको रॉन्ग करके आ जाएंगे। तो अभी पहले तो ये पॉइंट सभी मुझे बताएंगे, हाँ जी वन इज प्राइम नंबर और नॉट। तो इसी तरह से नंबर्स के साथ खेलना है बेटा, बट टिपिकल क्वेश्चंस नहीं आते। So you should know one is not a prime number, not a composite number. Okay, तो इस तरह से जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं वो आपको पता होना चाहिए, आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए पर्टिकुलर टॉपिक को लेके। अब जब हमारे पास में बेसिक्स आपने क्लियर कर लिए हैं क्वेश्चंस कर, तो साथ साथ में करना क्या है, साथ साथ में you should prepare notes. Okay, notes बनाते हुए चलोगे आप लोग। क्या करना है, हर एक टॉपिक का, जैसे आपने एक टॉपिक पढ़ा तो उसके अंदर से जो जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल रहे हैं, जो आपको लगता है कि हाँ जी ये पॉइंट्स मैं भूल सकता हूँ या भूल सकती हूँ, उन पॉइंट्स को नोट डाउन कर लेंगे। क्योंकि आ, बेटा अभी आपके पास टाइम है, आप अपने बेसिक्स क्लियर कर रहे हो, स्टार्टिंग है, आप बेसिक्स क्लियर कर रहे हो, बाद में एग्जाम के टाइम पे इतना टाइम नहीं होता कि दोबारा से सारा पढ़ा जाए। तो आपके पास जब नोट्स होंगे तो एग्जाम जब पास आएगा तो उस टाइम पे आप अपने नोट्स से प्रिपेयर कर लोगे। ओके, क्या करना है, हर एक टॉपिक के important important points note down कर लेना, ठीक है। जो जो भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं उनको आपने नोट डाउन कर लेना है। और तीसरा most important point, type of questions. आपको पता होना चाहिए कि इस पर्टिकुलर टॉपिक पे कौन कौन से टाइप के क्वेश्चंस मेरे एग्जाम में आ रहे हैं, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ रहे हैं। अब देखो, अगर मान लो मैं सेम टाइप के, मेरे पास में अगर मैं सेम टाइप के फिफ्टी क्वेश्चंस कर लेती हूँ, ठीक है, और वो वाले टाइप एग्जाम में आते भी नहीं, फिर उसका कोई फायदा है नहीं। इसके अलावा हमने क्या करना है कि जो जो डिफरेंट टाइप्स हैं, जो टाइप्स एग्जाम के अंदर आ रही है, उन टाइप्स के सभी के दो दो क्वेश्चंस कर लो, दो दो टाइप्स कर क्वेश्चन कर लो। भाई इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अभी हम टाइम एंड वर्क की बात कर रहे थे, तो अब उसके अंदर हम यहाँ पे ध्यान रखें कि अगर मान लो मैं टाइप्स क्लियर कर लेती हूँ कि भाई अल्टरनेटिव डेज पे वर्क कर रहे हैं, तो मेरे पास में ऐसा क्वेश्चन बन रहा है, क्वेश्चन क्या, उस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लिया अल्टरनेटिव वाला, ठीक है। तो जब आप दोबारा से जब रिवीजन कर रहे होगे तो वो जब आप उस सिंगल क्वेश्चन को दोबारा से रिवाइज करोगे तो उस टाइप की कैसा भी क्वेश्चन आ जाए ऑब्वियसली आप एग्जाम में कर लोगे अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है। अगर हमारे पास में सेकंड टाइप मैंने करी कि हाँ जी बिफोर कंप्लीशन ऑफ वर्क वाले क्वेश्चन कैसे करने, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ वर्क वाले क्वेश्चन कैसे करने, बीच बीच में कोई आ, अपनी हेल्प के लिए कोई पर्सन आ जाता है तो उस केस के अंदर क्वेश्चंस कैसे करने, मैन वुमेन वाले क्वेश्चंस कैसे करने, तो इस तरह से हर टाइप के क्वेश्चंस की हर टाइप का एक एक क्वेश्चन एटलीस्ट, दो नहीं तो एटलीस्ट एक एक क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लो, उसको कैसे सॉल्व करना है वो मेथड यूज कर नोट डाउन कर लो कि हाँ जी ये ये है, और जब आप एग्जाम में जाओगे तो उस टाइम पे उसको आप रिवाइज कर लोगे। रिवीजन मस्ट है, बट अभी हम स्टार्ट करें तो पहले क्या करना है, हमने सिलेबस कवर करना, बट सिलेबस भी प्रॉपर तरीके से कवर होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से कवर होना चाहिए। ओके, तो बेटा चाहे आप पाँच हजार क्वेश्चन कर लो, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो उसका कोई फायदा नहीं है, ठीक है। बट अगर आप कुछ limited questions different different type के कर लेते हो, जैसे कि एग्जाम में आते हैं, और उनको हर एक क्वेश्चन को विद कंसेप्ट करते हो कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व हुआ, आपको पता होना चाहिए। अगर इस तरह का क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन ऑब्वियसली आपने क्वेश्चन करें, सेम क्वेश्चन तो एग्जाम में नहीं आएंगे ना। हाँ, अगर इस तरह का कोई दूसरा क्वेश्चन या इस लॉजिक पे बेस्ड कोई दूसरा क्वेश्चन मेरे एग्जाम में आ जाता है तो उसको मैंने कैसे सॉल्व करना है, दैट इज इंपॉर्टेंट। ओके, तो आपने इस तरह से प्रिपेयर करना है। तो आपने क्या करना है बेटा, नोट्स बनाने हैं। Next point, mock test. Mock test अभी मैं कंप्लीट मॉक टेस्ट मैंने यहाँ पे नहीं लिखा because we are covering the syllabus. जब हम सिलेबस को प्रिपेयर कर रहे हैं तो उस केस में जैसे ही आपका एक टॉपिक कंप्लीट हो गया, फॉर एग्जाम्पल हमने नंबर सिस्टम कंप्लीट कर लिया, अब उसके बाद में उसका टेस्ट मस्ट है, जिससे हमें ये पता चलेगा कि इस ये जो मेरा टॉपिक है वो मेरा प्रॉपरली प्रिपेयर हुआ है या नहीं हुआ है। अगर इसके ऊपर टेस्ट के अंदर कोई क्वेश्चन आता है तो मैं कर पाता हूँ, कर पाती या नहीं कर पाती। ओके, और टेस्ट को सिर्फ टेस्ट करना नहीं, उसके बाद में उस टेस्ट का रिव्यू लेना है। रिव्यू के बाद में अगर आप देखते हो कि इसके अंदर मुझे कुछ नया पॉइंट मिला है तो उस पॉइंट को अपने नोट्स के अंदर, हाँ जी, नोट डाउन कर लेना। पॉइंट इज क्लियर? हाँ जी। सो, अगर आप लोगों को इस तरह से, अब सभी की अपनी अपनी स्ट्रेटजी होती है बेटा, सभी की अपनी है। जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग जितने मैंने पेपर्स चेक किए हैं टेन इयर्स के, तो उसके अंदर से मैंने यही देखा है कि अगर जो स्टूडेंट इस तरह से प्रिपेयर कर रहा है वो इजीली क्वालिफाई कर लेगा, चाहे उसका मैथ्स वीक है, आपका बैकग्राउंड क्या है, इट डजेंट मैटर कि हाँ जी आप मैथ्स बैकग्राउंड आपका है या नहीं है, ठीक है, आपका इंग्लिश का बैकग्राउंड है या नहीं है, बट अगर आप इस तरीके से तैयारी करते हो then definitely you will qualify your CSAT exam. Okay, तो इसी के लिए यस, इन्हीं सभी पॉइंट्स को माइंड में रखते हुए UPSC CSAT के लिए abhipedia आप लोगों के लिए एक फाउंडेशन कोर्स लेके आया है। फाउंडेशन कोर्स हमने डिज़ाइन किया है जिसके अंदर हम आपको हंड्रेड प्लस लाइव क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं, हंड्रेड प्लस लाइव क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं सो that कि आपका सिंगल सिंगल कंसेप्ट क्लियर हो जाए। अब यहाँ पे बेटा लाइव क्लासेस हैं सारी की सारी, डाउट अगर होता है साथ साथ आप अपनी क्लास के अंदर डिस्कस कर सकते हो। अगर टीचर ने कोई आपको कंसेप्ट कराया देन वो कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। अगर डाउट है दैट मीन्स कि फिर हम नहीं सोच सकते आगे, ठीक है। मीन्स जिस स्टेज पे जो आप प्रिपेयर कर रहे हो, सेम फॉर जीएस पेपर 1, जहां पे भी आपका डाउट है बेटा पहले उस डाउट को क्लियर करना है, फिर आगे बढ़ना है। ओके, अगर हम लूप होल्स बीच बीच में छोड़ते हुए चले जाएंगे तो एक बड़ा होल हो जाएगा और हम उसके अंदर गिर जाएंगे, ये मान के चलो। दैट मीन्स व्हाट कि हमने, अ, एक एक डाउट को अच्छे से क्लियर करते हुए चलना है, हमारा कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। तो उसके लिए हमने 100 प्लस आपको Live Classes प्रोवाइड कर रहे हैं। अब हर एक लेक्चर के साथ में क्या मिलेगा आपको, एक तो Live Classes तो है ही है, साथ में ही आपको वेब नोट्स मिल रहे हैं, वेब नोट्स अटैच हैं क्लास के साथ में ही। क्लास के साथ में जो आपको क्वेश्चंस कंसेप्ट हम करवा रहे हैं उसकी पीडीएफ अटैच है। ओके, इसके साथ में ही yes micro test is must. हर लेक्चर के साथ में एक माइक्रो टेस्ट है, अवेलेबल है, सो दैट कि आपको ये पता चले कि हाँ जी आज जो मैंने पढ़ा वो मुझे समझ आया, मेरी कितनी क्लियरिटी हुई है उस पर्टिकुलर, अ, लेक्चर के थ्रू, ठीक है। और अगर आपको उस टेस्ट के क्वेश्चंस में भी किसी में डाउट आता है या आप कहीं और से भी कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हो, 3000 आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मिल रहे हैं, तो उस केस के अंदर अगर आपका कोई डाउट आता है तो उसके लिए स्पेशल डाउट सेशन रखा है बेटा। स्पेशल डाउट सेशन रखा है कि जब आपका टॉपिक कंप्लीट है तो उसके बाद में अगर आपके कोई डाउट क्वेश्चंस हैं या जो भी आपके डाउट है तो स्पेशली उसके अंदर आपके डाउट्स क्लियर करे जाएंगे। Okay, and you will also have a dedicated mentor कि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है through your course, in that case you have a dedicated mentor. Okay, yes, for more information you can visit on our website, that is w w w dot abhipedia dot abhimanyu dot com. Okay, और जो लाइव कोर्स है हमारा फाउंडेशन कोर्स, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है and the link is this one. Okay, link है आपका डिस्क्रिप्शन, जब आप वीडियो चेक कर रहे हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक अवेलेबल है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। Okay, contact number is also provided, आप वहाँ पे अगर कोई भी आपकी क्यूरीज है तो उस क्यूरी के रिगार्डिंग आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Okay, so students, I think this video will be helpful for all the candidates preparing for UPSC. So अगर आप लोगों को लगता है कि है हेल्पफुल, देन वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में, जो भी आपके फ्रेंड्स UPSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनके साथ में वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे। Okay, so students, it was all for today. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you.